प्यारे बच्चों, B S C second year second paper organic chemistry phenol नाम का एक चैप्टर है। तो आज हम थोड़ा सा फिनाल के बारे में बताएंगे, जिसको कि Carbolic Acid के नाम से जाना जाता है। फिनाल को Carbolic Acid कहते हैं, तो हम यहाँ कह सकते हैं Carbolic Acid या फिनाल। प्यारे बच्चों, ये जो फिनाल है या Carbolic Acid है, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला यानी अणुसूत्र जो है C six H five O H है। कुछ लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं पी एच ओ एच, ये भी फिनाल का सूत्र हुआ। बच्चों, फिनाल का जो स्ट्रक्चरल फार्मूला है, संरचना सूत्र है, वो इस ढंग का होता है। ये यहाँ पे ओ एच। प्यारे बच्चों, यहाँ पे कार्बन जो होता है, ये कार्बन, ये कार्बन S P two hybridise state में होता है। बच्चों, फिनाल का स्ट्रक्चरल फार्मूला, संरचना सूत्र हम इस प्रकार से भी बनाते हैं, सारे कार्बन और हाइड्रोजन को दिखाते हुए। ये carbon, carbon, hydrogen, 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 यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ double bond, single, double, single, double. बच्चों, ये जो कार्बन है, ये कार्बन जिससे ओ एच जुड़ा है, ये S P two hybridise carbon है और इसको बच्चों अनसेचुरेटेड कार्बन एटम भी कहते हैं। अनसेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड माने असंतृप्त। क्यों ये असंतृप्त कार्बन एटम है? क्योंकि बच्चों आप देखो, इस ये कार्बन डबल बॉन्ड से यहां जुड़ा हुआ है। ये सिंगल बॉन्ड हमेशा सिग्मा होता है, ये भी सिग्मा है, ये सिग्मा है, लेकिन बच्चों ये पाई बॉन्ड है। इस कार्बन के चारों ओर एक राउंड लगाएं तो तीन सिग्मा बॉन्ड एक पाई बॉन्ड पाते हैं। तो बच्चों, इस कार्बन में यदि कोई पूछे कि किस टाइप का हाइब्रिडाइजेशन है, तो कहेंगे एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। एस पी टू संकरण अवस्था में है कार्बन, और ये कार्बन असंतृप्त कार्बन परमाणु है। प्यारे बच्चों, अभी यदि मैं एल्कोहल की बात करूं, जैसे C H three O H, ये मेथिल एल्कोहल है, इसका हम स्ट्रक्चरल फार्मूला बनाएं तो ऐसे बनेगा, single bond H, single bond H, single bond H, single bond O H. प्यारे बच्चों, इसमें ये जो कार्बन है ये sp2 संकरण अवस्था में है, sp2 हाइब्रिडाइज स्टेट में है। ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड। प्यारे बच्चों, ये कार्बन जो आप देख रहे हैं ये सेचुरेटेड कार्बन एटम है, सेचुरेटेड कार्बन एटम, संतृप्त कार्बन परमाणु। तो याद रखना बच्चों, एल्कोहल में, एल्कोहल में OH ग्रुप जो है, ये OH ग्रुप है, ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो संतृप्त होता है, यानी जो S, sorry, sp3, not sp2, sp3 hybridise state में होता है। लेकिन फिनाल में OH ऐसे कार्बन से जुड़ा होता है जो sp2 हाइब्रिडाइज स्टेट में होता है। ये कार्बन असंतृप्त कार्बन है, लेकिन यहां ये कार्बन आप जो देख रहे हैं बच्चों, ये संतृप्त कार्बन परमाणु है। इसमें कार्बन में sp3 संकरण होता है। प्यारे बच्चों, फिनाल में ये जो ये सी सिक्स एच फाइव देख रहे हो या पी एच देख रहे हो, इसको फेनिल ग्रुप कहा जाता है, फेनिल ग्रुप। तो फिनाल में क्या होता है, एक फेनिल ग्रुप बॉन्डेड होता है, बंधा होता है एक OH ग्रुप से। OH ग्रुप क्या है बच्चों? हाइड्रोक्सिल ग्रुप, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। लेकिन एल्कोहल में क्या होता है बच्चों, ये एल्कोहल है, ये एल्कोहल है, ये देखें C two H five O H, ये भी एल्कोहल है, एलिफैटिक एल्कोहल। इसमें बच्चों ये C two H five alkyl group है आर, यहां ये एल्किल ग्रुप है और एल्किल ग्रुप के कार्बन से OH जुड़ा है, और इसमें ये फेनिल ग्रुप के कार्बन से OH जुड़ा होता है। R means alkyl group, alkyl group. प्यारे बच्चों, ये आपका ethyl alcohol C H three O H में ये एल्किल ग्रुप है, मेथिल, मेथिल एल्कोहल। बच्चों ये फिनाल जो होता है ये एसिडिक होता है और यह एल्कोहल की अपेक्षा अधिक अम्लीय है, एल्कोहल की अपेक्षा अधिक अम्लीय है। आप जानते हो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां चले गए। फिनाल, ये फिनाल है, फिनाल का आयोनाइजेशन होने पर बच्चों एक आयन बनता है, निगेटिव आयन, एन आयन, इसका नाम है फिनॉक्साइड आयन, ओ माइनस और प्लस एच प्लस, इसका नाम है प्रोटॉन, प्रोटॉन। प्यारे बच्चों, फिनाल आयोनाइजेशन होने पर क्या देता है? फेनॉक्साइड आयन बनाता है और प्रोटॉन बनाता है। बच्चों, ये जो फिनॉक्साइड आयन है इसमें रिजोनेंस की घटना घटती है, अनुनाद की घटना घटती है। इसके कई रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, कई अनुनादी संरचनाएं होती हैं, कई कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं, इसलिए ये बहुत अधिक स्टेबल हो जाता है, स्थायी हो जाता है। चूंकि ये स्थायी बनता है इसलिए फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होता है और फिनाल प्रोटॉन देता है। आप जानते हो प्रोटॉन देने वाला एसिड होता है, तो फिनाल क्या है? एसिड है। क्या मेथिल अल्कोहल एसिड है? जी हां, ये भी एसिड है, लेकिन मेथिल अल्कोहल चाहे एथिल अल्कोहल हो, ये फिनाल की तुलना में ये वीक एसिड है। वैसे बच्चों फिनाल खुद ही वीक है ये, लेकिन एथिल अल्कोहल इससे भी वीक है, इससे भी कमजोर है। प्यारे बच्चों, फिनाल को Carbolic Acid कहते हैं और फिनाल है क्या? ये एरोमेटिक कार्बनिक यौगिक है। Phenol is aromatic organic compound. Phenol is aromatic organic compound. बच्चों, ये फिनाल ये सफेद रंग का होता है, व्हाइट कलर फिनाल, और क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ये क्रिस्टलीय ठोस होता है। बच्चों, ये फिनाल वोलाटाइल होता है, वाष्पशील होता है, ये वाष्प में बदल जाता है। बच्चों, ये फिनाल हमारी त्वचा के ऊपर एक फिनाल पड़ जाए तो इस पर गहरा घाव पैदा कर देता है, ये जो फिनाल है। बच्चों, फिनाल के बहुत से उपयोग हैं। ये इंडस्ट्रियल कंपाउंड है, यह औद्योगिक यौगिक है, इंडस्ट्रियल कमोडिटी है, औद्योगिक पदार्थ है। बच्चों, फिनाल से प्लास्टिक बनाते हैं, नायलॉन बनाते हैं, हर्बिसाइड बनाते हैं, बैकेलाइट बनाते हैं और बहुत सी दवाइयां, बहुत से मेडिसिन्स हम फिनाल द्वारा बनाते हैं। फिनाल एसिडिक नेचर का होता है और यह एल्कोहल्स की तुलना में अधिक एसिडिक होता है। उसका कारण है फिनाल में जो OH होता है वो ये उस वो जिस कार्बन से जुड़ा होता है वह sp2 हाइब्रिडाइज्ड होता है। प्यारे बच्चों, यदि sp2 और sp3 हाइब्रिडाइजेशन की तुलना करें तो sp2 में यस करेक्टर अधिक होता है और sp3 में यस करेक्टर अधिक आ, कम होता है। sp2 में यस करेक्टर देखा जाए 33.3% होता है, लेकिन sp3 में यस करेक्टर केवल 25% होता है, जबकि sp हाइब्रिड ऑर्बिटल में यस करेक्टर 50% होता है। तो प्यारे बच्चों, जब यस करेक्टर ज्यादा होता है तो वह ज्यादा एसिडिक होता है। अभी यदि हम बात करें एसिटिलीन का, एसिटिलीन बच्चों ये है एसिटिलीन, आप इसको गौर से देखें, sigma bond, sigma bond, pi bond, pi bond, sigma bond. प्यारे बच्चों, एसिटिलीन है, इसमें दो कार्बन है, दोनों कार्बन में sp sp हाइब्रिडाइजेशन हुआ है। बच्चों, इस कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी इस कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी से अधिक है और इस कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी इस कार्बन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी से अधिक है। इसलिए ये जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर हैं, bonded bonding pair of electrons हैं, ये कार्बन की ओर चले आते हैं। कार्बन पर निगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो जाता है। परिस्थिति ये बनती है, ये बॉन्ड टूट जाता है और जब बॉन्ड टूट जाता है तो ये H प्लस बन जाता है और ये निगेटिव आयन बन जाता है। बच्चों, एसिटिलीन इसीलिए अम्लीय होता है, लेकिन एसिटिलीन तो अम्लीय है लेकिन एथिलीन अम्लीय नहीं है और एथेन भी अम्लीय नहीं है। लेकिन यहां पे आप बात करें फिनाल, बच्चों फिनाल क्या है? फिनाल अम्लीय है, भले ही वीक एसिड है लेकिन एसिड है। तो बच्चों, आज हमने आपको Carbolic Acid के बारे में, जिसे फिनाल कहते हैं, एक सामान्य आइडिया, एक जनरल आइडिया, एक इंट्रोडक्शन हमने आपके सामने रखा है फिनाल के बारे में। अब इसी के साथ आज का क्लास समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।